हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। gaur classes यानी maths भी एंड मस्ती भी। तो बच्चों आज की जो क्लास है वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है। बस आप इसको एंड तक देखिए ताकि जो भी इस बेनिफिट आपको होने वाला है उसका पूरा पूरा लाभ उठा सके। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आप किसी भी नंबर का square root किस तरीके से फाइंड कर सकते हो, स्पेशली जो इम्परफेक्ट square root होते हैं। जो परफेक्ट square root नंबर होते हैं उसका तो आप बड़े इजीली निकाल भी सकते हो, ठीक है, बहुत सारी ट्रिक्स उसकी अवेलेबल है। लेकिन अगर इम्परफेक्ट स्क्वायर नंबर है तो उसका square root हम किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम ये चीज़ जानेंगे बहुत अच्छे तरीके से डिटेल में। कुछ क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगा, कुछ क्वेश्चंस आपको खुद ट्राई करने हैं ताकि आप इस मेथड को करने में अच्छी तरह से यूज टू हो जाएं और आपको एग्जाम में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो चैनल के वीडियोस को देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर कुछ आपके कमेंट हैं, कुछ सजेशन है, तो आप सभी का हमेशा से स्वागत रहा है और आगे भी स्वागत रहेगा। तो अपने आप कमेंट, अ, कमेंट बॉक्स में अपने जो सजेशंस हैं वो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं।
Next, I want to give you one more information. 20% offer is back. Unacademy लेकर आया है अनलॉक 20 ऑफर। आप मेरा कोड जो कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा अमित गौर 10 यूज करके कोई भी, कोई भी सब्सक्रिप्शन आप परचेज कर सकते हैं 20% ऑफ पर। इसके अलावा कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करने के लिए अनअकैडमी की हेल्प से आप free live mock test series दे सकते हैं ताकि आप CUCET की प्रिपरेशन कर सकें। आप 2 घंटे का फ्री टेस्ट दे सकते हैं एनालाइज करने के लिए कि आपकी करंट प्रिपरेशन क्या चल रही है। Apart from this, you can either go for individual subscription for both part A and part B or can opt combo subscription. Structured recorded courses, live doubt solving sessions, test series, quizzes and unlimited access will be provided. Also, you can join the recently launched batches. CUCET Part B batch will not only help you in cracking CUCET but will also help you with your science classes 12th board exam. Part A batch will help you in strengthening your LRDI, aptitude, English and general awareness. Now is the time to ace your final exam and simultaneously prepare yourself for upcoming entrance exam to secure a good college. So what are you waiting for? All the links given in the description box. Use my code AmitGaur10 to avail the benefits of these offers.
तो अब सबसे पहले नंबर यहाँ छोटे नंबर से हम स्टार्ट करते हैं। एक छोटे नंबर से आप समझें कि क्या तरीका रहेगा square root करने का, फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा हम बड़े बड़े नंबर पे चलेंगे। सबसे पहले हम एक वन डिजिट नंबर लेते हैं, जैसे हमने लिया रूट एट। इसका आपको square root फाइंड करना है। अब इसका square root फाइंड करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले आइडेंटिफाई करने की कोशिश करो कि भाई इसके पास में कौन सा स्क्वायर नंबर है। अब इसके पास में आप देख रहे हो कि 8 के बाद 9 एक ऐसा नंबर आता है जो स्क्वायर नंबर होता है, तो उस 9 यहाँ पर हम लेते हैं, ठीक है। इसका square root ऐसा नंबर लेना है आपको इसके नियरेस्ट जिसका आप square root इजीली फाइंड कर सकते हैं। तो 9 का square root हमें पता है कि भाई 9 का square root आप इजीली फाइंड कर सकते हो 3।
ठीक है, अब यहाँ पर इस एट को आप किस तरीके से लिखो, एट को लिखो आप नाइन माइनस वन। यहाँ पर जो नंबर आप लिखोगे, जो पहला नंबर लिखोगे, हमेशा आपको ऐसा नंबर लेना है जिसका square root आप फाइंड कर सकते हो। अब आगे अगले स्टेप में क्या करना है, यहाँ पर ये जो नाइन है इसको आप एज इट इज़ लिखो, रूट नाइन, माइनस का साइन आएगा माइनस लगाओ, किसी में प्लस का साइन आएगा प्लस लगाओ, जो भी साइन आएगा वो साइन यहाँ पर आप लगाओ। यहाँ पर जो वैल्यू है आप इसको एज इट इज़ लिखो, नीचे टू से मल्टीप्लाई करो इसी नंबर को, रूट नाइन को। तो यहाँ पर आप देखो आपके पास नाइन का square root हो गया थ्री माइनस, यहाँ पर नाइन का square root हो गया थ्री, थ्री को आप टू से मल्टीप्लाई करोगे थ्री टू ज़ा बन गया सिक्स, तो three minus one by six यानी सिक्स थ्री ज़ा eighteen, eighteen minus one seventeen by six. अब सेवनटीन को आपको बस सिक्स से डिवाइड करना है, तो सेवनटीन को अगर हम सिक्स से डिवाइड करें तो क्या हमारे पास बनेगा आंसर, देखिए सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सेवन माइनस टू फाइव, फिर यहाँ डेसिमल लगाकर ज़ीरो उतारेंगे, फिर सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, टेन माइनस एट टू ज़ीरो, तो सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो टू पॉइंट एट थ्री ये आपकी इसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू आ जाएगी, यानी रूट एट की जो वैल्यू है ये आ जाएगी आपके पास टू पॉइंट एट थ्री। तो ये बहुत सिंपल सा मेथड है, इससे आप किसी भी नंबर रूट निकाल सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखिए आगे, तो अब इसी तरह से आप कोई भी सिंगल डिजिट नंबर यूज़ करके देखो, इसको आप कैलकुलेटर से निकाल के देखो, रूट एट की value two point eight three round off करके वैल्यू आपकी यही आएगी। ठीक है, अगर हम चलते हैं टू डिजिट नंबर पे चलते हैं, जैसे हमने नंबर लिया रूट ट्वेंटी नाइन, तो सेम फार्मूला यहाँ पर अप्लाई करेंगे, चाहे आप वन डिजिट नंबर कर रहे हैं, टू डिजिट कर रहे हैं, थ्री डिजिट कर रहे हैं, सभी के अंदर आप सेम फार्मूला अप्लाई करो। रूट ट्वेंटी नाइन के नियरेस्ट जो वैल्यू आपके पास आएगी जिसका square root आप फाइंड कर सकते हो, वो वैल्यू आएगी ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेंटी नाइन को हमने लिखा ट्वेंटी फाइव प्लस फोर। अब यहाँ बीच में प्लस का साइन आ रहा है, तो जैसे यहाँ माइनस लगाया था तो माइनस लगाओ, प्लस आ रहा है तो प्लस लगाओ, तो रूट ट्वेंटी फाइव प्लस में फोर अपॉन में टू रूट ट्वेंटी फाइव, तो रूट ट्वेंटी फाइव का मतलब फाइव हो गया, प्लस में इससे आप इसको कैंसिल कर सकते हो, यहाँ पर आ गया टू अपॉन फाइव। अब टू को आप फाइव से डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास ज़ीरो पॉइंट फोर, यानी इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो हमारे पास आंसर आ गया फाइव पॉइंट फोर। तो इसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू आपके पास बन गई फाइव पॉइंट फोर।
टू डिजिट नंबर एक और लेते हैं, थोड़ा सा बड़ा नंबर करते हैं। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से करना है। अभी मैं आपको क्योंकि समझा रहा हूँ इसमें, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है, तब भी थोड़ा सा ही टाइम लग रहा है, समझा रहा हूँ मैं फिर भी। जब आप इसको खुद प्रैक्टिस करेंगे अच्छे तरीके से तो मुझे नहीं लगता कि आपको इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। यहाँ पर जो रूट में टर्म्स लिख रहे हैं, जैसे जैसे आप इसको करोगे प्रैक्टिस तो ये रूट वाली टर्म आपको डायरेक्ट लिखोगे, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पर लिखा, अब रूट ट्वेंटी नाइन हम लिख रहे हैं, तो आपको पता है कि भाई एक नंबर मेरे को लेना है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का square root होता है फोर, फाइव, तो यहाँ पर आप लिखो फाइव, बचा क्या आपके पास, डिफरेंस क्या है आपके पास फोर डिवाइडेड बाय टू इंटू में फाइव। तो इस तरह से जितना आप ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा इसके यूज टू हो जाओगे। तो एक नंबर हम थोड़ा और बड़ा कर दें, जो टू डिजिट नंबर है उसको हम लेते हैं। तो हम नेक्स्ट नंबर लेते हैं सेवेंटी थ्री। अब फटाफट सेवेंटी थ्री का square root आप निकाल के देखो, फिर मैं आपको समझाता हूँ, उससे मैच करके देखो। सेम प्रोसेस यूज़ करना है। सेवेंटी थ्री का square root फाइंड कीजिए। तो आई होप आप लोगों ने फाइंड कर लिया होगा सेवेंटी थ्री का square root. नहीं किया तो अभी भी वीडियो पॉज कर दो, ठीक है, या नकल मत मारो यहाँ पर। तो सेवेंटी थ्री का वीडियो, सेवेंटी थ्री का निकालना है आपको square root. तो सेवेंटी थ्री के नियरेस्ट कौन सा नंबर पड़ेगा, सेवेंटी थ्री के नियरेस्ट एट का स्क्वायर करेंगे सिक्सटी फोर आता है, नाइन का स्क्वायर करेंगे एटी वन आता है, तो सिक्सटी फोर आई थिंक इसके नियरेस्ट रहेगा। बाकी आप दोनों में से किसी मेथड से करो, वैल्यू आपकी आ जाएगी। तो सेवेंटी थ्री को हम लिख लेते हैं सिक्सटी फोर प्लस में नाइन। अब सिक्सटी फोर का square root करेंगे, सीधा लिखो, ठीक है, सीधा लिखो क्या, सिक्सटी फोर का square root एट हो गया, नाइन एज इट इज रहेगा यहाँ पर, टू इंटू में एट, तो ये बन गया आपके पास एट प्लस नाइन अपॉन में सिक्सटीन। नाइन को डिवाइड करो सिक्सटीन से, या तो आप नाइन को डिवाइड कर लो सिक्सटीन से, या पहले इसको सारे को सिंप्लीफाई कर लो, बाद में डिवाइड कर लो, बात दोनों एक ही रहेंगी, ठीक है। सिक्सटीन एट ज़ा वन ट्वेंटी एट प्लस में नाइन तो वन थर्टी सेवन। आप ऐसे भी कर सकते हो, वन थर्टी सेवन को डिवाइड करके देख लो सिक्सटीन से फटाफट कितना आंसर आ रहा है, ठीक है। नाइन सिक्सटीन नाइन ज़ा वन फोर्टी फोर होता है, तो सिक्सटीन एट ज़ा one twenty eight, seventeen minus eight nine, zero उतारेंगे डेसिमल आएगा, सिक्सटीन फाइव ज़ा एटी, तो ये बन गया आपके पास ज़ीरो उतारने के बाद, तो सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्स, सिक्सटीन फाइव, फिर सिक्सटीन फाइव आएगा तो राउंड ऑफ करोगे आप इसको एट पॉइंट फाइव फाइव, यानी root seventy three is equals to eight point five five, ये आपका आंसर बन रहा है, ठीक है। बहुत ईजी मेथड है, आई थिंक सबको अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा क्या करना है। एक थ्री डिजिट नंबर की ओर बढ़ते हैं कि थ्री डिजिट नंबर हमारे पास आया वन ट्वेंटी थ्री, हम एक नंबर ले लेते हैं, ठीक है, वन ट्वेंटी थ्री।
वन टू थ्री सीधा। अब वन ट्वेंटी थ्री का square root करेंगे तो स्क्वायर्स आपको कम से कम जितना ज़्यादा याद रखोगे, कम से कम मैं कह रहा हूँ थर्टी तक तो याद रखो, ताकि आपको करने में इन क्वेश्चंस को शॉर्टकट मेथड में आसानी रहे। पता लगा आपने शॉर्टकट को भी लॉन्ग कट बना दिया तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो 123 के जो नियरेस्ट नंबर हमारे पास आ रहा है जिसका square root हम कर सकते हैं कंप्लीटली, वो है 121। 121 का स्क्वायर होता है 11, ठीक है। तो 123 को हमने लिख लिया 121 प्लस में 2। अब 121 का square root होता है 11 plus 2 divided by 2 into eleven. Two से 2 कैंसिल करा, 11 11 121 प्लस 1 तो 122 बाई 11। अब 122 को आप डिवाइड करके देखो 11 से कितना आ रहा है, 122 को 11 से डिवाइड करेंगे तो 11 वन जा 11, फिर 11 वन जा 11, 1 आ गया, ज़ीरो उतारेंगे, डेसिमल लगाएंगे। अभी भी छोटा नंबर है, छोटा नंबर है तो एक ज़ीरो और लगानी पड़ेगी, 11 नाइन, यहाँ पर भी ज़ीरो उतारेंगे, 11 नाइन जा नाइन्टी नाइन, तो ये बन गया आपके पास 11.09। चेक कर लो, कैलकुलेटर से चेक करते रहो साथ साथ, आंसर हमारा सही निकल रहा है गलत निकल रहा है, कहीं गलत निकल रहा है तो बता दो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। आ, एक नंबर और लेते हैं, थोड़ा सा और बड़ा करते हैं इसको, जो थ्री डिजिट नंबर है थोड़ा सा और इसको हम बड़ा करते हैं। तो ये नंबर हम ले लेते हैं एक रैंडमली, कोई भी नंबर आप सेलेक्ट कर सकते हो, square root of 584। अब 584 देखिए किसके नियरेस्ट पड़ेगा, I think I think I think किसके नियरेस्ट पड़ेगा, बताओ बताओ फटाफट, वीडियो पॉज करो बताओ। 584 के जो नियरेस्ट नंबर पड़ेगा जिसका square root हम निकाल सकते हैं 576, 24 का स्क्वायर होता है 576, ठीक है। तो हमने इसको लिखा 576 प्लस कितना बचेगा, यहाँ पर हम 8 और ऐड कर दें तो 584 हो जाएगा। तो 576 का square root हो गया आपके पास 24 प्लस में 8 अपॉन में 2 इंटू में 24। तो देखिए एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, तो आपके पास बच रहा है 24 प्लस में वन अपॉन सिक्स। अब ज़रूरी नहीं कि आपको इसको एलसीएम लेके फिर सॉल्व करना है, आप सीधा 24.1 को डिवाइड कर लो 6 से। अगर आपको लग रहा है कि ऐसे टाइम लगेगा तो सीधा क्या करो, 1 को डिवाइड कर लो 6 से, डेसिमल लगाओ, 10 बनाओ, सिक्स वन ज़ा सिक्स और सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, तो ये आ गया आपके पास 24 प्लस में 0.16, यानी आंसर बन गया 24.16। तो बहुत इजी मेथड है, प्रैक्टिस करो क्वेश्चन, लेकिन जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे मेथड कितना भी इजी हो, जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक वो अच्छे तरीके से आप सॉल्व नहीं कर पाओगे। अब डेफिनेटली मैं आपको कह रहा हूँ कि जो आपके square root की प्रॉब्लम है वो एटलीस्ट आपकी सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि जब आप इन्फ्रेंशियल स्टैट्स के क्वेश्चन करते हो तो कई क्वेश्चन के अंदर square root आता है, ठीक है, और बड़े-बड़े भी आ सकते हैं, लेकिन जितना ज़्यादा स्क्वायर्स आप याद रखोगे उतना ज़्यादा आप इनको क्वेश्चंस को कर पाओगे।
तो इससे जितने भी क्वेश्चन मैंने इसमें आप अभी तक कराए हैं, थ्री डिजिट फोर डिजिट के भी आप कर सकते हैं, तो करने को फाइव डिजिट के भी कर सकते हैं, लेकिन स्क्वायर आपको याद होने चाहिए। तो आई थिंक इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी कि आप अपनी कैलकुलेशन को थोड़ा सा और फास्ट कर पाएंगे। बाकी कुछ और ट्रिक्स के साथ मैं कोशिश करूंगा जल्दी आपके सामने दोबारा आऊँ। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.